फाइनली BTC ने एक पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ मूव लिया है। 33,000 डॉलर के जोन को यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है और जल्दी ही यहाँ से आशा करते हैं कि बिटकॉइन यहाँ से 40,000 डॉलर के आसपास की जोन को ब्रेक करेगा। लेकिन यहाँ पर दुविधाएं बहुत ज़्यादा हैं बिटकॉइन को लेके। क्या यहाँ पर BTC अगेन यहाँ पर पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ जा पाएगा या फिर BTC यहाँ से और ज़्यादा डंप कर सकता है? अब इन सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में मैं भी आप सभी को मैं देने की कोशिश करूंगा। साथ ही जो है Alts की एक बार बात यहाँ पर हम सभी करेंगे। दोस्तों यहाँ पर Alts के अंदर भी कुछ खास अभी रिकवरी देखने को नहीं मिली है। BTC ने यहाँ पर अच्छी खासी कोशिश की है, यहाँ पर जो है थर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर के आसपास जो है अपने आप को अगेन जो है लाया है। ऐसे में यहाँ पर जो है Alts के अंदर अभी रिकवरी नहीं मिली है। कहीं ना कहीं टॉप Alts के अंदर भी कहीं ना कहीं अच्छी गिरावट है और सभी Alts जो है भारी गिरावट के साथ हैं। तो यहाँ पर जो है फिर भी कब तक जो है पॉसिबिलिटीज़ हैं इन सभी Alts को रिकवर करने की और BTC का यहाँ पर क्या जो है नेक्स्ट मूव हो सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर कुछ फंडामेंटल्स न्यूज़ के बारे में भी एक बार यहाँ पर ज़रूर देखेंगे। ऐसे में यहाँ पर crypto का फियर और इंडेक्स बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम है, लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं अभी फ़िलहाल की रेट में BTC से, Crypto Currency से। तो यहाँ पर जो है क्या जो है न्यूज़ की तरफ चलते हैं एक बार और उसके बाद देखते हैं यहाँ पर क्या न्यूज़ निकल के आती है। तो यहाँ पर अगर पहली न्यूज़ की तरफ चलें तो Thailand will regulate bitcoin as a payment method. दोस्तों थाईलैंड ने यहाँ पर अनाउंसमेंट की है कि हम जल्दी ही बिटकॉइन को as a legal payment method accept करने वाले हैं। तो यहाँ पर जो है ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है BTC को लेके। साथ ही जो है एलॉन मस्क, जैसा कि आप सभी जानते हैं, वो हमेशा से ही आगे रहते हैं Crypto Currency की चर्चाओं के बारे में, तो उन्होंने भी अपना जो है एक मैसेज सभी को दिया है। ऐसे में यहाँ पर ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है BTC को लेके, पूरी crypto मार्केट को लेके। जल्दी ही यहाँ पर इस न्यूज़ का भी इंपैक्ट हमें देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगली न्यूज़ की तरफ जो कि निकल के आती है एल सल्वाडोर की तरफ से। El Salvador is remove bitcoin as a legal tender. यहाँ पर एल सल्वाडोर ने जो है बिटकॉइन टेंडर, लीगल टेंडर को यहाँ पे रिमूव कर दिया है, जबकि उन्होंने as a payment man tender इसे एक्सेप्ट किया था, लेकिन अब वो इसे रिमूव कर रहे हैं। इसके पीछे का कारण यहाँ पर क्या है, आईएमएफ बोर्ड ने यहाँ पर उन्हें जो है बताया है कि ये आपकी इकोनॉमिक स्टेटस के लिए कहीं ना कहीं बेकार है और ऐसे में आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को के लिए बहुत ज़्यादा रिस्की भी है। तो यहाँ पर BTC का एक बड़ा डंप यहाँ पर कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करता है उनकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के ऊपर। तो जल्दी ही यहाँ पर ये न्यूज़ भी एक पॉजिटिव न्यूज़ की तरफ बदलेगी, लेकिन अभी इसका जो है कहीं ना कहीं बैड इंपैक्ट ज़रूर है। तो ऐसे में यहाँ पर बात करते हैं, ऐसे में न्यूज़ तो काफ़ी ज़्यादा है BTC को लेकर, लेकिन यहाँ पर वेल्स का भी एक पूरा बड़ा गेम है मार्केट में। करंटली जो मार्केट यहाँ पर अभी डंप और पंप की स्थिति बनी हुई है। BTC अगेन जो है बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, ये भी कहीं ना कहीं वेल्स का एक बहुत बड़ा हाथ है। तो चाइनीज़ वेल्स बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कर रही हैं BTC के साथ में। तो लेकिन यहाँ पर अब बात कर लेते हैं BTC के कुछ मेजर सपोर्ट जोन के बारे में। यहाँ पर BTC अपने 33,000 डॉलर के सपोर्ट जोन से यहाँ पर जो है रिकवरी ली है। अब यहाँ पर कोई सपोर्ट जोन था नहीं, लेकिन BTC ने अगेन यहाँ पर जो है एक अच्छी रिकवरी यहाँ से दिखाई और यहाँ से जो है अभी करंटली जो ट्रेडिंग हो रही है वो 37,000 डॉलर के आसपास जो है BTC अपने आप को रोके हुए है। लेकिन यहाँ से क्या जो है BTC का नेक्स्ट मूव हो सकता है, क्या जो है यहाँ पे BTC किस डायरेक्शन की तरफ जा सकता है, इसके बारे में यहाँ पर जो है BTC अगेन अगर कोई और बड़ी न्यूज़ निकल के आ जाती है मार्केट में जो यहाँ पर पैनिक करती है और इसके बाद यहाँ पे हम देख सकते हैं कि BTC अगेन जो है अपने 30,000 के जोन पे यहाँ पे पहुंच सकता है। लेकिन यहाँ पर अगर बात की जाए तो मार्केट में कुछ और पॉजिटिव न्यूज़ हमें मिल जाए, जैसे कि यहाँ पर टेस्ला एक्सेप्ट कर ले बिटकॉइन को एज अ पेमेंट मेथड, तो हम यहाँ पर देख पाएंगे कि जल्दी ही एक रिकवरी यहाँ पर बिटकॉइन के अंदर हमें मिलेगी। लेकिन इस तरीके के पंप और डंप यानी कि एक साल में एक बार ज़रूर होते हैं और ये जो आपकी लॉन्ग टर्म एंट्रीज हैं उनके साथ आप जो है टाइटली उन्हें होल्ड करके रखिए। लेकिन BTC यहाँ पर स्टिल जो है अगेन बहुत अच्छी कोशिश में है कि यहाँ पर वो फिर से जो है 40,000 डॉलर के आसपास यहाँ पे जा पाए। अगर यहाँ पर BTC 40,000 डॉलर के जोन के आसपास यहाँ पर रेजिस्टेंस जोन को टच करता है तो क्या हम जो है ऑल्ट्स के अंदर रिकवरी देख पाएंगे। अब ऑल्ट्स के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। यहाँ पर स्टिल यहाँ पर BTC जो है अभी 37 डॉलर के आसपास है। अगर BTC यहाँ पर 40,000 डॉलर के आसपास यहाँ पर टच करता है तो ऑल्ट्स के अंदर भी हमें एक रिकवरी देखने को मिलेगी। लेकिन यहाँ पर पैनिक माहौल जो है वो फिर भी कहीं ना कहीं कायम रहेगा जब तक BTC यहाँ पर 43 44,000 डॉलर के आसपास यहाँ पर ना पहुंचे, 45,000 डॉलर के जोन को यहाँ पर जो है ब्रेक ना करे, तब तक जो है ब्लाइंडली जो है इन्वेस्ट ना करें Crypto के साथ। यहाँ पर जो है मार्केट बहुत ज़्यादा पैनिक है, यहाँ पर दोनों ही मौके आपको मिल सकते हैं। अगर यहाँ पर BTC 40,000 डॉलर के जोन को यहाँ पे ब्रेक करके पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ जाता है तो ऑल्ट्स के अंदर एंट्री लेने का फिर से आपको एक मौका मिलेगा। ऑल्ट्स अभी बहुत ज़्यादा डाउन में है और ऐसे में 40,000 डॉलर के बाद ही जो है यहाँ पर कहीं ना कहीं ऑल्ट्स के अंदर एक भारी रिकवरी देखी जाएगी। लेकिन अगर यहाँ से BTC 33,000 डॉलर के आसपास की जोन को ब्रेक करता है तो मिस्चल स्लेयर की जो यहाँ पर बाइंग है वो कहीं ना कहीं 30,000 डॉलर के आसपास कर है, तो क्या उस सपोर्ट जोन पर वो कायम रहेंगे? लेकिन अगर वो इस सपोर्ट जोन को ब्रेक करता है तो यहाँ पर उसके बाद BTC में एक भारी जो है डंपिंग हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे में यहाँ पर जो है ये अपडेट्स दोनों ही पॉजिटिव और नेगेटिव BTC किस डायरेक्शन की तरफ यहाँ पे मूव करता है। स्टिल अगर ऑल्ट्स के साथ आप 33,000 डॉलर के आसपास आपने एंट्री ली है तो आप अपनी एंट्रीज को कहीं ना कहीं टाइट बनाकर रखें। अगर आप कोई दूसरा मौका देख रहे हैं किस तरीके से, अगर आप ऑलरेडी मार्केट में फंसे हुए हैं तो जब तक आप अपनी crypto को सेल नहीं करते हैं तब तक आप लॉस में नहीं हैं। तो ऐसे में यहाँ पर जो है होल्ड करें अपनी crypto को। मार्केट अगर डंप जाएगी तो पंप में डेफिनेटली आएगी और पिछले साल की बजाय आप सभी ने देखा कि किस तरीके से दो यहाँ पर अच्छी खासी रिकवरी यहाँ पे मार्केट ने ली। फिर से जो है यहाँ पे ऑल टाइम रिकॉर्ड यहाँ पे मार्केट बनाएगी डेफिनेटली। अगर आप मार्केट के साथ हैं तो यहाँ पर जल्दी ही मार्केट यहाँ पर पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ आपको दिखाई देगी। तो ये कुछ जुड़ी अपडेट यहाँ पर बिटकॉइन से रिलेटेड और पूरी ऑल्स मार्केट से रिलेटेड। मैं आशा करता हूँ कि जल्दी ही यहाँ पे BTC पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ होगा। अगर यहाँ पे BTC 40,000 डॉलर के आसपास की जोन को, रेसिस्टेंस जोन को ब्रेक करता है तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अच्छी खासी रैली हम यहाँ पर देख पाएंगे BTC के अंदर। तो ये कुछ जुड़ी मेजर अपडेट बिटकॉइन से रिलेटेड। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram Channel का लिंक दिया है, वहां पर जाकर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। बाकी इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं।